हाय दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं PULSAR 125 BS6 में लगने वाले handal holdar के बारे में कि किस पार्ट नंबर का handal holdar लगता है, कैसा दिखता है, कितने का होता है। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। ये देखिए, handal holdar दो पार्ट नंबर का होता है, एक लेफ्ट एक राइट। तो देखिए ये है छप्पन D H nine W Y nine, ये सीट हैंडल है। देखिए पाँच सौ इकतीस रुपये का राइट साइड का। इस पर देखिए लिखा है handle holder, holder handle R H, ठीक है। और ये एक ये है लेफ्ट साइड का, इसका पार्ट नंबर है छप्पन D H nine V Y nine, इसका भी एम आर पी पाँच सौ इकतीस रुपये है, handal holder handle L H. तो आइए दोनों को अनबॉक्सिंग करके चेक करेंगे कैसा दिखता है। तो पहले लेफ्ट वाला चेक करेंगे और देखेंगे कैसा होता है। ये देखिए PULSAR 125 का handal holdar जो है केवल 125 में ही लगेगा, 150 में नहीं लगेगा। इस बात का ध्यान देंगे आप, क्योंकि 150 का साकर रॉड अलग होता है। ये देखिए यहाँ दो एलंकी से कसा जाता है, इसमें हैंडल पाइप लगता है। इसमें ये देखिए यहाँ भी एलंकी से कसा जाता है, हैंडल पाइप जो आता है हैंडल पाइप लगाकर इसमें कस दिया जाता है, ठीक है। इसमें जो है कि साकर रॉड आके लॉक करता है इसको। तो साकर रॉड जो है कि BS6 के 125 सीसी में थोड़ा सा पतला साकर रॉड आता है, इस वजह से ये केवल 125 में ही लगेगा BS6 की गाड़ी में, इस बात का ध्यान देंगे। तो ये आपका हो गया लेफ्ट साइड का, ठीक है, ये इस साइड का हो गया। अब आगे राइट साइड का देखते हैं कि राइट साइड का ये पार्ट नंबर आपको पहले बताए थे छप्पन D H nine W Y nine, ठीक है। इसका एम आर पी पाँच सौ इकतीस रुपये है। तो इसको भी अनबॉक्सिंग करके चेक करेंगे, इसको भी देख लेते हैं। ये देखिए ये राइट साइड का handal holdar है, इसमें दो देखिए दो एलंकी कसने का इसमें भी जगह दिया हुआ है, यहाँ भी हैंडल पाइप लगाने का जगह दिया हुआ है, इधर से पाइप लगा देंगे, इधर से बोल्ट से कस देंगे, ठीक है। ये राइट साइड का handal holdar होता है, ठीक है। ये देखिए दोनों इस तरह से देखेंगे तो समझ में आएगा, ये एक लेफ्ट का हो जाएगा, एक राइट साइड का, ठीक है। ये पाइप जो है कि PULSAR 125 BS6 में केवल लगेगा, ध्यान दीजिएगा इस बात को हमेशा। पार्ट नंबर भी आप याद रखे रहिएगा, कहीं भी अगर लेने जाएंगे तो सेम पार्ट नंबर का ही पार्ट लीजिएगा आप, ताकि किसी प्रकार का कन्फ्यूजन न रहे कि हमारी गाड़ी में लग पाएगा या नहीं लग पाएगा। इस पार्ट नंबर का लगेंगे तो हंड्रेड परसेंट लग जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो इसी तरह के वीडियो के लिए आप हमारे चैनल पे अगर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोग तक पहुँचे और लोगों तक यह जानकारी भी पहुँचे। ठीक है दोस्तों, तो फिर अगले वीडियो में मिलेंगे। जय हिंद, जय भारत।